तारक महता का उल्टा चश्मा में जीठालाल की भूमी का निभाने के लिए मशूर अभिनेता दिलिप जोशी के साथ शो के सेट पर एक अप्रिय घटना घटी है मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार दिलिप जोशी का शो के निर्माता असित कुमार मोधी के साथ बहुत बड़ा विवाद हुआ बताया गया कि ये घटना अगस्त में दिलिप के कुछ दिनों की छुट्टी लेने के अनुरोद को लेकर हुई थी रिपोर्ट्स के अनुसार ये विवाद इतना बढ़ गया कि ये हाता पाई में बदल गया हाला कि जगड़े को लेकर शो के अन्यक अलाकारों से पूछा गया तो उन्होंने इस खबर का खंडन कर दिया इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट्स के अनुसार जब इस जगड़े की रिपोर्ट की पुष्टी करने के लिए आमित भग्ट से संपर किया गया तो उन्होंने इसे नकारते हुए कहा नई यार भिडे का किरदार निभाने वाले मंदार चंदावार ने भी कहा क्या बखवास है ये अब वाकिस ने फैलाई हम सभी बिल्कुल शांती और खुशी से शूटिंग कर रहे हैं रिपोर्ट के अनुसार जब दिलिब जोशी ने कुछ दिनों की छुटी मांगी तो असित ने बाच्चीत टाल दी जिससे अभिनेता नाराज हो गए गुसाय दिलिब जोशी ने असित कुमार का कॉलर पकड़ लिया और शो छोडने की धमकी भी दी बाद में असित मोदी ने उन्हीं शांत करने की कुशिश की ये पहली बार नहीं है जब तारक महता का उल्टा चश्मा के निर्माता और अभी नेताओं की बीच समस्याओं की खबरे सामने आई हैं फिलाल आप इस खबर पर क्या कहेंगे हम कॉमेंट बॉक्स में आपके जवाबों का इंतजार कर रही है